नीता के आंगर में बहुत प्यारा एक अंगूर का वेल था बहुत प्यारा पेड था वो और इसे आंगर में नीता की बकरी भी बंदी रहती थी बकरी दिन रात वही इसांगर में रहती थी एक दिन नीता फूर चली जाती है और पीछे से बकरी को खूटे से बाना फूर जात मीता की बकली धीरे धीरे अंगूर की बिल के पास आती है और वहां से छोटे-छोटे खटे अंगूर खाने लगती है हाँ हाँ कितना वज़ेतार अंगूर है आज को मीता मुझे पांसर भी नहीं गई अगर ऐसा रोल हो जाए तो मैं रोल अंगूर खाऊंगी येकिन इसके लिए मुझे शैतानिया कम कम नहीं होंगी बहुत अच्छे से रहूंगी ताकि मीता कल भी मुझे न बांदे बकरी बहुत तरीके से रहती है कोई गंदगी नहीं करती मीता की मा उस्टे कहती है अरे मीता देख तो हमारी चम्मो ने तो जड़ा भी गंदगी नहीं फेलाई है अब ये बड़ी हो गई है इसे खूटे से बांदना बंद कर दे ठीक है मा मीता ने अब अपनी बकरी को खूटे से बांदना बंद कर दिया कुछ मजीनों के बास बार्टास आती है अब तो अपनी बोर अंग्वर लगी है आज तो अंगूर खाने के लिए पेल पर चड़ना होगा पगर कैसे मीता ची बकरी भी बेल चड़ने लगती है लेकिन धारा उने देंशे के जाती है और उसके पैर में बोचा जाती है बकरी जोर जोर से रोनी लगती है मीता उसकी मार उसका खूँद खया लगते हैं किसने कहा था दीवार पर चड़ने को अब तो तो शेटानी करने लगी हो कहो तो फूटे से मानना शुरू कर दो अरे ना बेटा ना मत बाद मेचारी को अब तो इसकी एक टांग तूट गई है अगले दिन से बकरी निराश होकर बैठी रहती इस दिन आचानक जो पहर के समय में बेल से आवाज आती है क्या बात है बकरी बहुत शांत बैठी हूँ ये चोर कहां से लगवाली एक छोटासा नन्हा सा तोता वहां तर बकरी से बाते करने लगता है बकरी उसे पूरी बात बताती है तब तोता उसे कहता है अरे अरे कोई बात नहीं चोर ठी तो लगी है कुछ दिनों में तुम ठीक हो जाओगी अभी तो महारे लिए खटे-खटे मीठे-मीठे अंगुर तोड़ कर लाता हूँ आज से मेरी दोस्ती पक्ती समझदा बकरी बहुत फुश हो जाती है नन्हा तोता बड़ा सा खुच्छा अंगुरों का तोड़ कर उसके लिए लियाता है बकरी मज़े से खाती है तोता भी हर दोस वहां आने लगता है और दोनों मिलकर खाते है इस तरह से उनकी दोस्ती हो जाती है हमें जी मुसीबत के समय अपने दोस्तों का खया लखना चाहिए धमन दिल धोड़ा और लंबे पेरो वाली बकरी को जादवी पेर का आशिरवार तुनार पूर जंगल में सभी जानवर बड़ी खुशी खुशी रहा करते थे वो सभी आपसे मिलकर खेलते, साथ मिलकर खाते और साथ मिलकर मस्ती किया करते थे एक दिन बंदर ने कहा अरे हीरन भाई, बकरी बेहन, चलो आओ, हम चुपन चुपाई खेलते हैं हाँ, शीक रहेगा हीरन ने कहा तब बकरी कहती है ठीक है बंदर भाई, आप दोनों चुप जाओ, मैं आप दोनों को ढून दे हूँ बंदर और भीरन पेड़ों और जाड़ों की ओर पे चुप जाते हैं और बकरी वहीं आँख बन करके दस तक गिंती गिंती है एक, दो, तीन, चाथ, पाच, छे, ताथ, आट, नौ, और ये, देख, मैं आ रही हूँ लेकिन बकरी जैसे ही आप खोड़ी है तो उसकी आपो के सामने जंगल का बिगड़ा खमन भी पूड़ा खड़ा था जो की बहुत ही गुस्से वाला था और उसको अपकी लंबी-लंबी टांगों का बहुत खमन था गोड़े ने आट मारते हुए बकरी से कहा अरे तम मात बन करके क्या सब पस्या कर रही हो हड़ो हड़ो मेरे राम लज़े गोड़े की लिए तो खाकर बकरी दूरी खाकर गिरती है सबी फीरन और बंदर भी पाहा निकलाती है और गोड़े से कहते है गोड़े तुम्हें अपनी टांग पर इतना गमन नहीं करना चाहिए हाँ हम सबको यहां मिलजोर कर रहना चाहिए उन दोनों की बात सुनकर गोड़े को और दियर ज्यादा गुस्ता आजाता है और वो उन्हें माने के लिए तो आता है बंदर यठे पेड़ पर चड़ जाता है और भीरन भाद कर अपनी जान बचाता है लेकिन बकरी नहीं भाद सकती गोड़ा प्योड़ीती किताय कर जेता है और वहां से चला जाता है बकरी प्योड़ी से आदे हुँई लगती है हो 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 हे भगवास अगर मैं भाग नहीं सकती मेरे पैट छोटे है तो इससे मेरे क्या गंसी है आप मुझे ताकर भी ताकि मैं खोड़े को सबख सिखा सकूँ तब ही अचानक पेर के ऊपर से कुझे पत्या नीचे गेजादी है और पेर से आवास आपी है बकरी मैं जाद हुई पेर हूँ तुम मेरे नीचे गिरी हुई पत्यों को खालो इससे तुम वो ताकत ले आओगी जो तुम चाहती हो चाहिए सच है? बक्री ऐसा कहते हुए नीचे गिरी हुई पेड़ की पत्यों को खा लेती है और पत्या खाते ही उसकी तांगे ये कम खोड़े सी लंबी और ठाकतवर हो जाती है ये चमतकार देखकर बंदर पेड़ से नीचे उतर जाता है और हीरन भी वहाँ वापस लोटाता है और वो तीनों बिग्रैल गोड़े की सालाश से जंगर में निकल जाते हैं थोड़ी दू जाने पर वो देखते हैं कि घोड़ा एक छोड़े से चुहे को बहुत तंग रहा था तब बक्री उससे कहती है घोड़े इस चुहे को छोड़ दो हिंपत है तो मुझ से लड़ो घोड़ा बक्री से कहता है अच्छा पिछले पिटाई भूल गई क्या थोड़ी देर पहले ही की तो बात है जैसे ही घोड़ा बक्री जा अक्रमन करता है तो बक्री उसे अपनी लंड़ी चाहरों के नीचे गिरा देती है और घोड़ा बक्री से माफी मांगता है और कसम खाता है कि वो फिर कभी ऐसे किसी को भी तंग नहीं करेगा औरे बस मैं किसी को परेशान नहीं करूँगा बादा करता हूँ बत्री जी लंबी चांगो के कारण जंगल को घोड़े के आतम से छुट कारा मिल जाता है और जंगल वादी एक तम खुश हाल रहने लगते हैं पप्पु नाम का एक खरगोश था जो अपनी सहेली मचली के पास रोज जाकर उसे मुलाकात किया करता था और उसे अपने दिल की घर बात कर लिया करता था एक तिल खरगोश जब अपनी मचली से मिलने के लिए जा रहा था तब रास्ते में उसमें हाथी से सुना आरे पप्पु कहा जा रहे हो सुनो सुनो जंगल में प्रतियोगिता होने वाली है दुआ करना कि ये प्रतियोगिता मैं ही जीतू पपु ये बात सुनकर बहुत खुश हो जाता है और कहता है पप्पु अपनी दोस्ते मिलने के लिए आगी बढ़ता है तब रास्ते में उसे लोगणी मिलती है अरे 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 पपु बागवान तुम्हारी बात जरू सुनेगा तुम दुआ करना कल कि प्रतियोगिता में मैं ही जीटू पप्पू हसते हुए लोमली से कहता है हाहा, क्यो नहीं, परोर, परोर ऐसा कहते हुए पप्पू आगरे बढ़ता जाता है रासे में उसे कई चालजर मिले लेकिन समी अपने जीतने की बात पपू से कह नहीं थे कोई पपू से ये नहीं कह रहा था कि पपू उस प्रतियोगीता में भाग क्यों नहीं ले रहा इस बात से पपू बहुत परिशान था जब वो अपनी दोस्ट मचली के पास पहुचता है तो जोवजोर से दो निलалоता है हरे हरे क्या बात है रोग क्यों रहे हो पपू पपू से सारी बात बचाता है किसी को नहीं लगता कि मैं जीतूँगा इसलिए सबके सब बस अकनी जीत की बारे में बोर रहे है कोई ये भी मैं पूछना चाहता आपकी में प्रतियोगीता में भाग लेना भी चाता हूं के नहीं सब लोग बहुत मतलबी है कोई मेरा दोस्ता नहीं इस जेनल में मैं किसे से बात नहीं करूंगा कोई मेरा दोस्त नहीं अरे, अरे शाक हो जाओ इसनी नाराज की अठी नहीं पपू देखो, अपनी अंदर की प्रतिभा को तुम्हें प्रमचना होगा क्या तुम्हें लगता है तुम जीट सकते हैं? हाहा, क्यों मेरी? तो गर लगता है तुम लोगों की बात पर जाल ही क्यों दे रहे हो और रोग क्यों रहे हो तुम्हें प्रतियोगिता में भाग लेने से कोई में भी रोग सकता और नहीं चीपने से मैं कहते हैं तुम कल की प्रतियोगिता में भाग लो शेर से जाकर बात करो और तुम्हारे लिए दुआ मुने करूँगी देखे न तुम धरूर जीतोगी मचली के समझाने पर पप्पू बहुत खुश हो जाता है वो राजा शेर से जाकर इस बारे में बात करता है राजा थी, मैं प्रतियोगीता में भाग लेना जाता हूँ हाँ, क्यो नहीं? राजा शेर ने जब ऐसा कहा तो पप्पू के सांस में सांस आई उसने प्रतियोगिता में भाग लिया और सब इस बात से हैरान थे कि पप्पू कैसे भाग ले रहा है उहें सिर्फ पप्पू को देखकर हैरानी हो रही थी कोई भी अपनी दोड पर धिहान ही रहे पा रहा था और इसी के साथ पप्पू से आगे मिकर जाता है और सबड़ी योगिता जीट जाता है सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं पप्पू अपनी दोस्स के पास अपनी फ्रोफी लेका जाता है मेरे अंदर की प्रतिधा निकालने में मेरे दोस्ता सबसे बड़ा हाथ है शुक्रिया मेरी दोस्त और तुम्हारी दुआ देखो रंग आई है